अखिल भारतीय संयुक्त अधिवक्ता मंच के nagpur जिला इकाई की ओर से आमदार निवास परिसर में अधिवक्ता सम्मेलन का आयोजन जिला अध्यक्ष सी एच शर्मा के नेतृत्व में किया गया। मंच के प्रदेश अध्यक्ष विलास राउत इस दौरान विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित थे। सम्मेलन में जिला एवं शहर के सभी पदाधिकारी उपस्थित हुए। सम्मेलन में अधिवक्ता सी एच शर्मा ने कहा कि महाराष्ट्र में भी राजस्थान की तर्ज पर एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने का प्रयास किया जाएगा। न्यायालयों में कार्यरत अधिवक्ताओं को व्यक्तिगत सुरक्षा के साथ साथ आर्थिक, सामाजिक और राजकीय सुरक्षा भी मिलनी चाहिए। ये व्यवस्था पूरे राज्य में हो, इसके लिए मंच प्रयास करेगा। सम्मेलन में नवनियुक्त पदाधिकारियों को सम्मान पत्र देकर सम्मानित किया गया और नए पदाधिकारियों की नियुक्ति भी की गई। इस दौरान nagpur जिला बार संगठन के पूर्व अध्यक्ष अधिवक्ता कमल सतुजा और पूर्व सचिव अधिवक्ता नितिन देशमुख विशेष रूप से उपस्थित थे। nagpur जिला बार संगठन के अध्यक्ष अधिवक्ता रोशन बागड़े ने वकीलों की समस्याओं को तत्परता से हल करने का आश्वासन दिया। मुख्य अतिथि के रूप में बोलते हुए अधिवक्ता राउत ने कहा कि पूरे राज्य में अधिवक्ताओं को सुरक्षा मिले, ऐसी व्यवस्था करने का प्रयास हम अपने इस मंच के द्वारा करेंगे। कार्यक्रम में यवतमाल जिला अध्यक्ष के रूप में भरत डी वोरा की नियुक्ति की गई, जबकि जिला कार्यकारिणी में सर्वश्री अधिवक्ता सुशांत पाटिल, नवीन करे, राजेश चौबे, प्रदीप जायसवाल, एम जी उपासे, मनोज गर्ग, रमन मेश्राम, रविंद्र बागड़े, ए बी राउत की नियुक्ति की गई। इस सम्मेलन को सफल बनाने में मंच के पदाधिकारी, महिला प्रकोष्ठ की अधिवक्ता अस्मिता तिड़के, मंच के जिला कार्यकारिणी सदस्य महिला प्रकोष्ठ अधिवक्ता प्रिया गोंडा ने, वाई जी रामटेके, कांचन वराड़े, नेहा सोनटक्के, कोकिला लवात्रे, संगीता मेश्राम, सुशीला बागड़े आदि ने सहयोग किया। Bureau report, BCN news.